Hello friends, this is divya shukla and welcome to target with ankita. Friends, आज की इस वीडियो में हम हिस्ट्री का लेसन प्लान बनाना सीखेंगे, जिसका प्रकरण होगा पाषाण काल। फ्रेंड्स, इसके पहले हमने और भी लेसन प्लान बनाकर अपने चैनल पर अपलोड कर रखे हैं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, आप वहां से जाकर उन वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बिना किसी देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। पाठ योजना का निर्माण करते समय सबसे पहले आपको पाठ योजना संख्या लिखना होगा, उसके बाद में छात्राध्यापिका का नाम लिखना होगा, उसके बाद संस्थान का नाम लिखना होगा और उसके बाद में विद्यालय का नाम लिखना होगा। यहाँ पर उस विद्यालय का नाम लिखा जाएगा जिस विद्यालय में आप टीचिंग के लिए जाएंगे। इसके बाद आपको छः कॉलम बनाने होंगे। पहला दिनांक, दूसरा कक्षा, तीसरा विषय, चौथा उपविषय, पांचवा कालांश, छठवां अवधि। दिनांक में डेट डालना होगा, कक्षा में सिक्स, विषय में सामाजिक विज्ञान, उपविषय में इतिहास, कालांश में थर्ड, अवधि थर्टी सिक्स मिनट। और उसके बाद हेडिंग डालना है प्रकरण और इसमें डालना है पाषाण काल। इसके बाद हम हेडिंग डालेंगे सामान्य उद्देश्य। नंबर एक, बच्चों में इतिहास विषय के प्रति रुचि जागृत करना। नंबर दो, बच्चों की मानसिक शक्तियों का विकास करना। नंबर तीन, बौद्धिक क्षमता का विकास करना जिससे बच्चे ऐतिहासिक प्रमाणों की जांच कर सकें। नंबर चार, बच्चों में वैज्ञानिक एवं ऐतिहासिक दृष्टिकोण विकसित करना। नंबर पाँच, बच्चों में मानव समाज के विकास से अवगत कराना। इसके बाद में आपको विशिष्ट उद्देश्य हेडिंग डालना है। इसमें नंबर एक लिखना है ज्ञानात्मक उद्देश्य, छात्र नवपाषाण काल के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। नंबर दो, बोधात्मक उद्देश्य, छात्र नवपाषाण काल एवं धातु काल में अंतर कर अच्छे से बोध कर सकेंगे। नंबर तीन, क्रियात्मक उद्देश्य, छात्र नवपाषाण से सीखे हुए जानकारी का साझा करेंगे और विस्तृत अध्ययन करेंगे। इसके बाद हेडिंग डालना है सहायक सामग्री, लपेट श्यामपट, संकेतक। शिक्षण विधि हेडिंग डालना है, इसमें लिखना है प्रश्नोत्तर प्रविधि, व्याख्यान विधि। पूर्व ज्ञान हेडिंग डालना है और लिखना है छात्रों को पाषाण काल के विषय में सामान्य जानकारी है। इसके बाद में आपको प्रस्तावना प्रश्न हेडिंग डालना है और तीन कॉलम बनाना है। पहला क्रम संख्या, दूसरा छात्राध्यापिका कथन, तीसरा छात्र कथन। नंबर एक, पृथ्वी पर सबसे जागरूक प्राणी कौन है? छात्र कथन में लिखेंगे मनुष्य। नंबर दो, मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएं कितनी हैं? छात्र कथन में लिखेंगे रोटी, कपड़ा, मकान। नंबर तीन, मकान का प्रयोग मनुष्य किस लिए करता है? छात्र कथन में लिखेंगे रहने के लिए। नंबर चार, किस समय मनुष्य के पास रहने के लिए मकान नहीं थे? छात्र कथन में लिखेंगे संभावित उत्तर। इसके बाद में हेडिंग डालेंगे उद्देश्य कथन। इसमें लिखेंगे छात्रों आज हम लोग पाषाण काल के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे।
इसके बाद हम हेडिंग डालेंगे प्रस्तुतिकरण और इसमें कुल पांच कॉलम बनाएंगे। पहला शिक्षण बिंदु, दूसरा छात्राध्यापिका कथन, तीसरा छात्र कथन, चौथा शिक्षण विधि, पांचवा श्यामपट्ट कार्य। शिक्षण बिंदु में हेडिंग डालेंगे नवपाषाण काल। छात्राध्यापिका कथन में स्पष्टीकरण हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे, पुरातत्वविदों का यह मानना है कि मानव ने जब से भली भांति खेती करना प्रारंभ कर दिया तभी से नवपाषाण काल प्रारंभ होता है। इसमें औजार सुंदर और सुडौल थे। हत्थीदार कुल्हाड़ी एवं हंसिया इस समय महत्वपूर्ण औजार थे। खेती के साथ पशुपालन भी प्रारंभ हुआ। पशुओं का मांस व दूध प्राप्त करने में किया जाता था। मिट्टी के बर्तन बनाना, बर्तनों पर नक्काशी एवं चित्रकारी में रंगों का प्रयोग होने लगा। इसी समय मानव ने पहिए का आविष्कार किया। खेती के कारण लोग एक ही जगह रहने लगे। फलस्वरूप नए नए कौशल विकसित हुए, जैसे मूंज की टोकरी व चटाइयाँ बनाना, कताई करना, जानवरों के बालों के कपड़ा बनाना आदि। शवों को दफनाने के ढंग से धार्मिक विकास, मृत के साथ खाने पीने की चीज़ें आदि। इसके बाद में देखिए यहाँ पर आपको छात्र कथन में लिखना है, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। शिक्षण विधि में लिखना है स्पष्टीकरण विधि। इसके बाद में हेडिंग डालेंगे हम शिक्षण बिंदु में बोध प्रश्न और इसमें नंबर एक लिखेंगे, मानव का सर्वप्रथम पालतू पशु है। छात्र कथन में लिखेंगे कुत्ता, शिक्षण विधि में लिखेंगे प्रश्नोत्तर प्रविधि। इसके बाद नंबर दो लिखेंगे, पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ। छात्र कथन में लिखेंगे नवपाषाण काल में। इसके बाद हेडिंग डालेंगे विकासात्मक प्रश्न नंबर एक, धातु काल के बारे में आप क्या जानते हैं। छात्र कथन में संभावित उत्तर। इसके बाद में आप छात्राध्यापिका कथन में हेडिंग डालेंगे स्पष्टीकरण और इसमें लिखेंगे नवपाषाण युग का अंत होते होते पत्थर के साथ साथ धातुओं का इस्तेमाल शुरू हो गया। उसके बाद में शिक्षण बिंदु में धातु काल लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे धातुओं में सबसे पहले तांबे का प्रयोग हुआ, जिसके कारण इस युग को ताम्र पाषाण युग कहा जाता है। मानव ने तांबे की खानों का पता लगाकर उसमें तांबा खोदकर निकालना शुरू किया। उच्च तापमान में तांबे को पिघलाना तथा सांचे की सहायता से धातु द्रव को विविध रूप देना भी उन्होंने सीख लिया। वह मानव विकास की एक महत्वपूर्ण खोज थी। छात्र कथन में लिखेंगे, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। शिक्षण विधि में लिखेंगे व्याख्यान विधि। इसके बाद में शिक्षण बिंदु में लिखेंगे मिश्रित धातु। धीरे धीरे मानव ने तांबे व जस्ते को मिलाकर मिश्रित धातु कांसा बनाना सीख लिया। मानव जीवन उसकी प्रगति एवं संघर्ष की जानकारी है। प्रारंभिक मानव ने अपनी समस्याओं से जूझते हुए अपने को जीवित रखा, अपनी उन्नति की एवं अपने को सभ्य बनाया। इसके बाद में हम हेडिंग डालेंगे बोधात्मक प्रश्न नंबर एक, कांसा किस धातु का मिश्रण है। नंबर दो, ताम्र युगीन सभ्यता किसे कहते हैं। इसके बाद हेडिंग डालेंगे मूल्यांकन प्रश्न।
नंबर एक, पहिए का आविष्कार कब हुआ? नंबर दो, मानव ने आग जलाना कैसे सीखा? इसके बाद हेडिंग डालेंगे गृह कार्य। घर बनाने में किस किस सामग्री का प्रयोग करते हैं, लिख कर लाइए। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं ताकि बाद में जब आप अपना लेसन प्लान बनाएं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा ये लेसन प्लान कंप्लीट होता है। इसके पहले की वीडियो को देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, आप वहाँ से जाकर उन्हें ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सुझाव या सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में।